क्रिश्णा राधे राधे तो आज का ठाकुर्जी का शिंगार और आज है ब्लॉग नमबर 25 तो देखिए सभी के शिंगार दर्शन में आपको करा देती हूँ और ठाकुर्जी संडे को पता यहां पर जब से मादव और मादवी का विवा हुआ है तब से अब आए स्लाई रूम में काम करने का मनी नहीं करता था यह नहीं थे तो तो सभी के शिंगार दर्शन और दो तीन दिन से काम का बर्डन बहुत ज्यादा अब एक तो होते ज्यादा एक होते बहुत ज्यादा होने के कारण मैं ब्लॉग नहीं बना पा रही थी तो उसके लिए आप सभी से शमाचाती हूं बाकि आज कोशिश कर रही हूं कि मैं प्र प्रशादी लेने के लिए तो कटिंग करने से पहले मैं चाय और थोड़े से भोग के नमक पारे खाने में क्या है ममा चीले और ये है मेरी डिमांड क्योंकि मुझे चीले बहुत पसंद है बट बेसन वाले नहीं मेठे वाले इसके बाद बनेंगे मेठे वाले चीले हां टे अचाया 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 थाकुछी ने कहा जी आज ने कहा जेट चीले कहाने है पेशन की हम उन्हों नहीं अथने मेरी से बहुत था कि मेठे उली ने वी खाईंगे अब अभी थ्लाल बेसन पिर भोग लगें मेड़ा उसके वाद में बहुत बढ़ा दिया है और यार पता है गुस्सा होने कावी ना अपना ही मजा है आज दो से मुझे गुस्सा होके और फोन ओफ करके आज कुछ स्पेश्यल मिले चलिए मैं आपको दिखाती हूं देखिए मैंने दो से फोन ओफ किया हुआ था यू अ कि मैंने आपको भी कल एब यह कर पा रही थी तो मैंने इरिटेट होकर मैं अपना फोन ओफ कर दिया था और मैं कोई कॉल ही नहीं अटेंड कर रही थी तो तरुन को लगा कि मैं उसे भी गुस्सा हूँ और आज देखी मेरे लिए क्या भेजा डोसा मनाने के लिए ट्रीट भाई ऐसे तो मैं रोज रोज गुस्सा हो जाओंगी अगर मुझे रोज डोसा और इडली मिलेंगे तो तो तैंक यू तरुन और वैसे मैं तुमसे गुस्सा थी भी नहीं बट कॉल मैं इसलिए नहीं की थी क्योंकि कॉल से नहीं मैं बहुत ज्यादा ही यह सुचू के परेशान हो गए थी तो इसलिए मैंने फोन आफ कर दिया था तो मैं तुमसे कुस्सा नहीं थी बट थैंक यू डोसे के लिए तो अभी महीमा और प्रभात भी नहीं है दोनों और मैं और ये हम दोनों खाएंगे डोसा अभी तो हम लेते हैं डोसे के मज़े और आप सब कीजिए विडियो अजोए तो ये है मेरा डोसा ये भी अभी चाय पी रहे हैं और अब है इनका गाड़नी टाइन यानि के तुलसी के कुछ पत्ते जो काले हो गए थे उन्हें ये कटिंग कर रहे हैं और यहाँ पर मैं और मास्टर जी काम कर रहे हैं मास्टर जी सिल रहे हैं और मैं क्टिंग कर द्यूंद है और हमारे ठोको जी डाय है यानि के वह देख रहे हैं कि कौन-कौन सी ट्र debein मरत नहीं है नहीं तो यह देखिए वो सभी आवर बैठकर निगरानी कर रहे हैं आप सबकी पुशार की और ये आपके लिए न्यू डिजाइन तयार हुआ थो तो इसकी वडियो आप सबको मिल ही चुकी है और अब हो गया है पैकिंग का टाइम तो हम करें पैकिंग तो आज हम जल्दी ही पैकिंग करने के लिए अब यह साड़े छे बजे हैं और साड़े साथ वे तक पैकिंग करेंगे उसके बात तो अब हम पैकिंग कर रहे हैं और यह हमारे साहब जी बैठ गए हैं पैकिंग के ल और हमारे थाजर की साथ में पैकिंग कर आ रहे हैं यह यह शॉल नहीं रखना है एक सेकंड मैं आपको डिजाइन वे दिखाँ यह एड्रस हटाओ ना एड्रस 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 यह है तो यह जा रही है 18 इंच के राम दरबार के लिए और राम दरबार का क्योंकि जो उनका हा है वह जुड़ा हुआ है तो इसलिए इसके साथ में ओपन ब्लाउज रखा हुआ है बहुत ही प्यारी पोशाक है यह और इसका वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ तो यह रिखे और बाकी यह वाइट ड्रस मैंने आपको दिखा ही दी है और एक यह महरूम कलर की पोशा है निए 15 इंच के युगल सरकार के लिए बाकी यह यह बनी है किसी कंस्टोमर की तो यह भी राम दर्बार की ही बनी है यह 15 इंच कर यह बनी है और बागी उलते टैवल पर रखी है श्या चुके हैं तो यह बन लाइत हाब होजी का भोग तो यह हमारे पार्सल पैक हो गए हैं और हो रहे हैं और आपको एक डिजाइन में दिखा देती हूं यह जा रही है शिवरात्री स्पेशल शिव पारवती जी की ड्रेस तो यह है शिव जी का पटका और यह है उनका चोगा मुरिक छाल का डिजाइन किस्ता और यह है हमारी पारवती जी का यह देखें ब्लाउज इसी में अटैच किया गया है जिससे के पहनाने में बहुत इजी रहता है और यह है उनका दुबट्टा तो यह छे नम्मर की शिव पारवती जी की कोशाग जा रही है तो मैंने सुच औ और मैं प्रेस करने के लिए बैट चीकी हूँ और आज ना मन नहीं लग रहा है क्योंकि आज घर पर महिमा और प्रभात दोनों ही नहीं है नानी गया गए है सुबह आज आएंगे दोनों आज नहीं है तो आज रूड़ी कभी खाने खाना भी नहीं खाया रूड़ी जा रह आज का व्लॉग करती हूँ मैं यहीं समाप्त और फिर मिलते हैं अपनी नए वीडियो में नए टॉपिक साथ अब तक लिए हरे कृष्णा राधे राधे